सब्सक्राइब कीजिए मेरे Hindi Technical Hub को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मैं जो भी नई वीडियो डालूं वो सबसे पहले पहुंचे आपके पास।
गुड इवनिंग। आज मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों CNC की प्रोग्रामिंग में जो अपन एक्स और वाई की कैलकुलेशन करते हैं, एक्स और जेड की, उसके लिए कुछ ट्रायंगुलर मेथड्स होते हैं। ट्रायंगुलर मेथड्स के ऊपर मैं आपको वीडियो समझा रहा हूँ और ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो लोग सीख रहे हैं CNC Programming या विदाउट कैलकुलेटर अपन को कुछ भी कैलकुलेशन करनी हो चैम्फर के लिए, उसके लिए बहुत बेनिफिट है। और आप ढंग से देखें वीडियो को, पूरा देखें और अपने लड़कों अपने दोस्तों को भी शेयर करें और वीडियो को दोस्तों ज़रूर लाइक करें ताकि हमें भी हौसला बढ़े सिखाने का आप लोगों को। तो ट्रायंगुलर है दोस्तों, यहाँ पे बहुत इजी तरीके से समझा रखा है। यहाँ सी की वैल्यू अगर निकालनी है, सी की वैल्यू निकालनी है, ए बी सी दे रखा है लेंथ ट्रायंगुलर का। अगर सी की वैल्यू निकालनी है तो यहाँ under root A square plus B square, तो दोनों का स्क्वायर अपना अंडर रूट सी के बराबर होगा। ठीक है, इसी तरह से डी, साइन डी निकालना है, साइन डी की वैल्यू निकालनी है तो बी डिवाइडेड बाय ए। अगर ई निकालना है तो त्रिभुज में दोस्तों ई डी ये सारे के सारे एंगल के रूप में दिखा रखे हैं। एक एंगल 90 डिग्री है, बाकी निकालना है कोई भी एंगल, तो आप इस तरह से निकाल सकते हैं फॉर्मूला की सहायता से, ई बराबर 90 डिग्री माइनस ई। तो यहाँ पे एक तो 90 डिग्री हो गया, दूसरा अगर ई की वैल्यू निकाल 90 डिग्री माइनस ई की वैल्यू, तो ये डी निकल जाएगा, डी होना चाहिए था। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे बी का निकाल रखा है, बी की वैल्यू निकालने के लिए परपेंडिकुलर की लंबाई अगर x के रूप में निकालें अपन, तो यहाँ b बराबर under root A square minus C square. यहाँ साइन ई की वैल्यू निकालनी है दोस्तों, साइन ई की वैल्यू निकालने के लिए c divided by A, c divided by A, तो साइन की वैल्यू निकल जाएगी, साइन ई की वैल्यू। इसी तरह से d equal to 90 degree minus E, यहाँ d की निकल जाएगी क्योंकि 90 माइनस ई करेंगे, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक एक सौ अस्सी डिग्री होता है दोस्तों। तो यहाँ d की वैल्यू निकालने तो ई की वैल्यू अपन को पता होनी चाहिए, तो उसमें से निकल कब। उसके बाद ए ए बरोबर under root B plus C, अब दोस्तों ए की वैल्यू निकालनी हो तो under root B plus C, A क्या है अपना कर्ण की वैल्यू, तो यहाँ पे बी प्लस सी का अंडर रूट, टेन डी निकालना है, टेन डी की वैल्यू बी बटा सी। इसी तरह से बी की वैल्यू निकालनी है साइन डी, साइन डी ये है और इंटू ए। बहुत अच्छी तरह से इजी तरह के सीख सकते हो दोस्तों, इसमें कोई ऐसा भेद नहीं है। और त्रिभुज के ऊपर ये समकोण त्रिभुज के ऊपर सारी आधारित है। सी की वैल्यू यहाँ से निकालनी है तो ए कोस डी, डी की वैल्यू अपन को पता होनी चाहिए एंगल डी की। फिर है दोस्तों बी की वैल्यू, बी अगर निकालना हो तो ए कोस ई, ई की वैल्यू यहाँ से पता होनी चाहिए एंगल की, तो बी की वैल्यू आ जाएगी। इसी तरह से अगर बी की निकालनी है तो ए साइन ई। तो आप दोस्तों इस वीडियो को डाउनलोड कर लें, जब भी आपको इस तरह की प्रॉब्लम आए या निकालने की जरूरत पड़े तो आप इस वीडियो को डाउनलोड करके आप आसानी से अपना काम निकाल सकते हो और वैल्यू निकाल सकते हो। यहाँ ए की वैल्यू निकालनी है, अगर डी और सी दे रखा है, डी और सी दे रखा तो A equal to C divide by sine D ये आ जाएगा। यहाँ पे सी की वैल्यू निकालनी है बी कोट डी। इसी तरह से ए इक्वल टू बी बटा कोस ई, यहाँ पे ए की वैल्यू निकालनी है तो बी टेन ई, ए की वैल्यू आ जाएगी अपनी। इसी तरह से ए यहाँ से निकालना है सी कोस डी। तो यहाँ कई सारी चीजें दोस्तों आपको बहुत आसानी से कैलकुलेशन मिल जाएंगी। डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में दे रखी है यहाँ पे, कहीं ए निकालनी है, कहीं बी निकालना, कहीं एंगल निकालना, तो यहाँ से आप अच्छी तरह से निकाल सकते हो। B equal to C tan D, A बराबर सी साइन ई, बी बराबर सी कोट ई। इसी तरह से बी की वैल्यू अगर ये 90 डिग्री अपने पास नहीं है, 90 डिग्री का त्रिभुज नहीं है, त्रिभुज है अपने पास कोई और एंगल का, तो यहाँ बी बराबर A sine F, sine F, F का एंगल पता होगा और यहाँ डी की वैल्यू पता होगी तो अपनी बी निकल जाएगी। इसी तरह से ई का बराबर एक सौ अस्सी माइनस डी माइनस एफ यहाँ से निकल जाएगा। पी बराबर ए साइन ई बटा साइन डी, तो यहाँ से वैल्यू आ जाएगी। टेन डी बराबर ए साइन ई बटा B minus A cos E. और दोस्तों आगे चल के अपन F equal to 180 minus D plus E, तो यहाँ से F की जो एंगल है वो निकाल सकते हैं 180 माइनस D प्लस E। ठीक है, कोई दो एंगल अपन को पता हो तीसरा अपन निकाल सकते हैं इस तरह से। C equal to A sine E बटा साइन D, तो यहाँ से अपन C की वैल्यू निकाल सकते हैं। साइन F बराबर B साइन D बटा A, तो यहाँ sine F sine F angle की कैलकुलेशन इजीली कर सकते हैं। Similarly E equal to 180 minus D plus F, E की वैल्यू निकालनी हो तो वही फॉर्मूला है जो अपना यहाँ पे था, ये वाला। तो यहाँ F निकाल रखा है या E निकाल रखा है। इसी तरह से A, अगर अपन को एक इसकी वैल्यू निकालनी है D की, तो A into B into sine E divide by two. Cos D की मान निकालना है तो C plus C B plus A divide by two B C, यहाँ कोस डी की मान निकाल सकते हैं easily. Sine D, sine D का equal to B minus sine F, B length है और ए का डिवाइड करते हैं तो साइन डी आ जाता है। F equal to 180 degree minus D plus E, तो यहाँ एफ की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको सारे जो फॉर्मूले हैं ये सारे सारे आपको बताए हैं, तो आप इससे आसानी से अपना काम निकाल सकते हैं और अपना चैम्फर वैल्यू की चैम्फर वैल्यू की एक्स और जेड की वैल्यू आप निकाल सकते हैं और एंगल भी आप इजीली निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आज के लिए इतना काफ़ी, फिर एक वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।